साठ और सत्तर की दशक की मशहूर अदाकारा हेलन ने अपने अदाकारी से ज़्यादा अपने डांस मूव से लोगों के दिलों में जगह बनाई है। बॉलीवुड में उन्हें पहली आइटम गर्ल के नाम से जाना जाता है। हालाँकि उन्हें कुक्कू फ़िल्म इंडस्ट्री में लेकर आई थी, जो उस समय आइटम गर्ल के नाम से जानी जाती थी। उस दौर में जब भी किसी फ़िल्म में हेलन का आइटम सॉन्ग दिखाया जाता था, थिएटर्स में तालियों और सीटियों की आवाज़ गूंज उठती थी। इतना ही नहीं, कई लोग तो हेलन का डांस देखने के लिए ही थिएटर पहुँचते थे। आज हेलन को सलमान खान की सौतेली माँ के रूप में जाना जाता है। उन्होंने सलमान खान के पिता सलीम खान से शादी कर ली थी। लेकिन एक ज़माना था जब हिंदी फ़िल्म इंडस्ट्री में हेलन के नाम की तूती बजती थी। हेलन के साथ काम करने के लिए कई निर्माता, निर्देशक, नायक एक पैर पर खड़े हो जाते थे। हालाँकि हेलन को यह शोहरत बहुत आसानी से मिली ऐसा नहीं है, उसके लिए उन्हें काफ़ी कष्ट झेलना पड़ा। हेलन मूलतः भारतीय नहीं है। हेलन का जन्म 21 नवंबर 1938 में बर्मा में हुआ था। हेलन का पूरा नाम हेलन एन रिचर्डसन है। उनकी माँ मूल रूप से बर्मा की थी। द्वितीय विश्व युद्ध से पहले हेलन अपने माता पिता के साथ बर्मा में ही रह रही थी। हेलन के पिता द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ही चल बसे। बर्मा पर जापानियों के कब्जा किए जाने के डर से हेलन का पूरा परिवार पैदल ही असम के डिब्रूगढ़ की तरफ़ रवाना हो गया। दुश्मनों से बचने के लिए उन सभी ने जंगलों के खतरनाक रास्तों पर चलना ही सही समझा। एक समय ऐसा भी आया जब उनकी स्थिति इतनी खराब हो चुकी थी कि उनके पास ना ही रहने का कोई ठिकाना था और ना ही खाने के लिए पैसे। राह चलते वक्त जिसने जो सुविधा दी, उसी से उनका गुजारा होता रहा। जिस किसी ने आसरा दिया, वहाँ पर सो लिए, जिसने भी खाना दिया, उसका शुक्रिया करके वह खा लिया। कभी कभी किसी ब्रिटिश जवान को भी उनकी हालत पर तरस आ जाया करता था तो वह भी उनकी मदद दिया करते थे। चलते चलते सभी के पैरों में छाले तक पड़ गए थे। इसी दौरान हेलन की माँ गर्भवती थी और ऐसी हालत में रास्ते में उनका गर्भपात हो गया। डिब्रूगढ़ के एक हॉस्पिटल में हेलन की माँ ने नर्स का काम शुरू किया। कुछ वक्त बाद हेलन की माँ हेलन को लेकर बॉम्बे, जो आज का मुंबई कहलाया जाता है, की तरफ़ अपना रुख किया और यहाँ आकर एक अस्पताल में नर्स की नर्स की नौकरी करनी शुरू कर दी। बॉम्बे आने के बाद हेलन की माँ की मुलाकात उस ज़माने की मशहूर अदाकारा और डांसर कुक्कू से हुई। हेलन की माँ ने कुक्कू से कहा कि हेलन के लिए कोई काम देखे। हेलन की स्थिति देखते हुए कुक्कू ने हेलन को ग्रुप डांसिंग में ले लिया। हेलन के फिल्मी करियर की शुरुआत फ़िल्म शबिस्तान के साथ हुई। हेलन ने इस फ़िल्म के एक डांस में हिस्सा लिया था और उन, उन्होंने अपनी डांस से सभी का दिल जीत लिया। धीरे धीरे उस भीड़ के साथ डांस करते करते उन्हें फ़िल्मों में सोलो डांस के ऑफ़र आने लगे। फ़िल्म अलिफ लैला और हुरे अरब में सोलो डांस करके उन्होंने फ़िल्म मेकर्स के दांतों तले अंगुलियाँ दबाने पर मजबूर किया।
हेलन को सबसे ज़्यादा शोहरत मिली मेरा नाम चुन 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 गाने से। उसके बाद हेलन ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। Howrah bridge, China town, Kashmir की कली, an evening in Paris, Aradhana, Amar Prem, Don ऐसी कई फ़िल्मों में हेलन ने अपने डांस से सभी को अपनी ओर आकर्षित किया। हेलन सिर्फ़ डांसर ही नहीं रही, बल्कि वह एक एक्ट्रेस के रूप में भी सामने आ गई। 1960 और 70 के दशक में हेलन ने एक से एक बढ़कर अच्छी फ़िल्मों में भूमिकाएँ की और उसके साथ ही आइटम सॉन्ग भी किए। उन्होंने गुमनाम, चाइना टाउन, सच्चाई, छोटे सरकार में अपने अभिनय की प्रतिभा दिखाई। अपने कई डांस नंबर जैसे सुक्कू सुक्कू, आ जाने जा, यम्मा यम्मा, ओ हसीना जुल्फों वाली, ये मेरा दिल यार का दीवाना, पिया तू अब तो आजा समेत न जाने कितने ही और आइटम नंबर्स किए। महबूबा ओ महबूबा सॉन्ग पर उनके डांस का आज भी कोई सानी नहीं है। कहा जाता है कि हेलन अपने डांस के स्टेप्स खुद ही किया करती थी। यही वजह है कि उनका हर एक स्टेप यूनिक हुआ करता था, जिन्हें ना तो उस समय कोई कॉपी कर पाया और ना ही आज कोई कॉपी कर सकता है। मुंगड़ा मुंगड़ा गाने पर डांस करने की वजह से उन्हें मोम की गुड़िया का दर्जा दिया गया। अपने डांस से सबका दिल जीत चुकी हेलन बॉलीवुड की बेहतरीन डांसर के साथ साथ उम्दा एक्ट्रेस भी रही। उन्हें कई अवार्ड्स भी मिले। इसके साथ ही उन्हें भारत सरकार ने पद्मश्री के पुरस्कार से भी नवाजा। उन पर चार किताबें भी लिखी गई है। जिस दौर में हीरोइन डांस नहीं करती थी या कर सकती थी, उस दौर में डांसर के लिए अलग से जगह हुआ करती थी। कुक्कू से शुरू हुआ सफ़र नोरा फतेही तक आ पहुँचा, लेकिन इस विधा को जो सम्मान हेलन ने दिलाया, उस जगह तक अभी कोई नहीं पहुँचा है। हेलन एकमात्र ऐसी डांसर है जिसने पर्दे पर अमिताभ बच्चन और विनोद खन्ना जैसे चोटी के सितारों के साथ हीरोइन की भूमिका भी की। उन्होंने अमिताभ के साथ ईमान धर्म में और लहू के दो रंग में पहले विनोद खन्ना की पत्नी और फिर माँ की भूमिका निभाई। डांस का रूप चाहे लोक हो, मुजरा, शास्त्रीय या फिर कैबरे, कुछ भी हो, हेलन ने उसे पूरी गरिमा और विश्वसनीयता से पर्दे पर उतारा। उनके हुनर को ज़्यादा चमकदार बनाने के लिए म्यूज़िक डायरेक्टरों और कोरियोग्राफरों को बहुत मेहनत करनी पड़ती थी। तभी तो वे कभी पियानो और टाइपराइटर पर थिरकती नजर आती थी तो कभी बोतल के अंदर। सह अभिनेत्री के तौर पर हेलन ने बेजुबान, द ट्रेन, गुमनाम, पगला कहीं का, बैराग, जीनी और जॉनी में उन्होंने अपनी अभिनय प्रतिभा का भी प्रदर्शन किया। एक तरह से हेलन ने खुद को हरफन मौला सिद्ध किया। हेलन को लेकर उस दौर में कहा जाने लगा था कि वह अपने दम पर फिल्म को हिट कराने का हुनर रखती है। हेलन के डांस के दर्शक इस कदर दीवाने थे कि वह फिल्म में हेलन के एंट्री का बेसब्री से इंतजार करते थे। यही वजह थी कि सत्तर के दशक में हेलन की डिमांड निर्माता निर्देशकों के बीच तेजी से बढ़ गई थी। बता दें कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में बैले डांस लाने का श्रेय भी हेलन को ही जाता है। हेलन ने उन्नीस सौ सत्तावन में खुद से 27 साल बड़े डायरेक्टर पी एन अरोड़ा से शादी कर ली, लेकिन ये 16 साल की शादी हेलन के 35वें जन्मदिन के दिन ही टूट गई। हेलन ने पी एन अरोड़ा से इसलिए तलाक ले लिया क्योंकि वो उनके पैसे उड़ाते थे। हेलन फिल्मों से अच्छी कमाई करती थी, उनके पति इसी का फायदा उठाते थे। पति के खर्च के चलते हेलन दिवालिया हो गई, यहाँ तक कि उनका अपार्टमेंट भी किराया ना देने के चलते सीज कर दिया गया।
पति को तलाक देने के बाद हेलन ने अकेले ज़िंदगी की जंग लड़ी। 1962 में फिल्म काबिल खान के दौरान हेलन की मुलाकात सलमान खान के पिता सलीम खान से हुई। सलीम खान हेलन को देखते ही उन्हें दिल दे बैठे। सलीम खान ने हेलन को फिल्म दिलाने में मदद की, लेकिन वो पहले से ही शादीशुदा थे, इसलिए उनकी पत्नी सुशीला ने इस पर आपत्ति जताई। इसके बावजूद सलीम ने हेलन से शादी की। कुछ समय की नाराज़गी के बाद सुशीला और उनके बच्चों ने हेलन को अपना लिया। अब सलमान खान भी उन्हें मां का दर्जा देते हैं।
सोहेल भाई एक फैमिली फोटो सर सर एक फैमिली फोटो। सोहेल भाई आगे आइए ना सोहेल भाई। सोहेल भाई आगे सोहेल सर थोड़ा आगे सोहेल सर। मोबाइल चल। चल चल चल। पीछे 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 पीछे। चलो बाहर चलो। तो फिर हम लोग जाके बाहर ही जाएँगे। थोड़ी रुकना है हमको।
हेलन आखिरी बार साल 2012 में फिल्म हीरोइन में नजर आई थी। इस फिल्म में हेलन का किरदार बहुत छोटा था, लेकिन असरदार था। इसके बाद से ही वो किसी फिल्म में नजर नहीं आई। हेलन अब पिचासी वर्ष की हो गई है और वह अपने परिवार के साथ खुशनुमा ज़िंदगी जी रही है। बॉलीवुड को कैबरे डांस सिखाने वाली हेलन जीवन में कई उतार चढ़ाव देखने के बाद आज एक अच्छे मकाम पर पहुंची है और उन्हें उनका जीवन हर किसी के लिए प्रेरणादायी है।